भाई इस बार सेल के अंदर MacBook के ऊपर भी सेल आई हुई है एंड सारे MacBooks के ऊपर सेल आई हुई है, ठीक है। MacBook Air जितने भी हैं, इनमें से आपको कौन सा लेना चाहिए वो आज मैं आपको बताने वाला हूँ। देखो बहुत ही क्रेजी क्रेजी डिस्काउंट्स है सारे, जितने भी MacBook Air है मैंने लिस्ट बना लिया सारे फीचर्स के और क्या क्या चीजें हैं। और मैं पर्सनली पिछले पाँच छह सात साल से MacBooks यूज कर रहा हूँ, मैक मिनी यूज कर रहा हूँ, तो मेरे को इस मामले में थोड़ा सा एक्सपीरियंस है, उसके हिसाब से अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से आपको बताता हूँ। देखो सबसे पहले डील्स ही बता देता हूँ, ठीक है। जो M one MacBook Air है, सबसे पुराना वाला जो एप्पल सिलिकॉन के साथ में आया था एम वन MacBook Air, वो आपको लगभग पचास हजार रुपए में मिल जाएगा, which is a insane pricing भाई। डिस्काउंट वगैरह लगाने के बाद में Amazon के ऊपर शायद वो मिलेगा या flipkart पे मिल सकता है, आप लोग देख लेना कहाँ मिल रहा है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ बेसिकली। दूसरा M two MacBook Air जो ये मेरा वाला है, ये वाला पर्टिकुलर डिवाइस आपको सत्तर हजार रुपए से नीचे मिल जाएगा भाई, सिक्सटी फाइव से सिक्स सेवेंटी के बीच में, which is insane pricing, मजाक नहीं कर रहा हूँ भाई, बहुत ही क्रेजी प्राइसिंग है, ठीक है। और जो थर्ड वाला है M three MacBook Air, वो वाला पर्टिकुलर लैपटॉप आपको एटी से नाइनटी के बीच में देखने को मिल जाएगा। और अभी एटी नाइनटी थाउजेंड में वो लैपटॉप का प्राइसिंग भी बहुत ही सिंपल सी बात है। मैं बताता हूँ किसको कौन सा लेना चाहिए। अगर आप अपना फर्स्ट लैपटॉप बाय कर रहे हो, student हो, आपको बहुत ज्यादा performance की नीड नहीं है, ठीक है, कोडिंग करते हो, वीडियो हल्की फुल्की एडिट करनी है, रील वगैरह बनानी है उसकी एडिट करनी है, आपका कॉलेज का काम करना है, पढ़ाई करना है, भाई M one MacBook Air is more than enough. मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। अच्छे अच्छे जो मतलब जो आपका ब्राउजिंग एक्सपीरियंस होता है, जो यूजुअल ऐसा डेली चलाने का एक्सपीरियंस होता है ना, उस मामले में एम वन को अच्छे अच्छे लाख लाख रुपए के विंडोज लैपटॉप बीट नहीं कर सकते भाई, इतना ज्यादा फास्ट चलता है वो। तो even right now I would suggest you कि भाई अगर आप अपना पहला लैपटॉप ले रहे हो, I don't think so कि भाई एम वन से अच्छा कोई डील है फिलहाल। पचास हजार रुपए में बहुत ही क्रेजी डील है। हालांकि हालांकि एक फर्क है उसके अंदर, तो उसका डिजाइन है वो पुराने जमाने वाला है, वो पतला सा आगे की तरफ हो जाता है, तो उसके डिजाइन में थोड़ा सा आप एक कॉम्प्रोमाइज आपको करना पड़ेगा। उसके अलावा भाई एम वन का चिपसेट बहुत powerful है, even I think it is more powerful than the M two, जहां तक मेरा अंदाजा है। बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है M one and M two में, बल्कि जो एम टू है उसके अंदर थोड़े से इश्यूज है, मैं आपको बताता हूं। मेरे हिसाब से अगर आप अच्छा नो नॉनसेंस MacBook चाहिए ना, तो एम वन MacBook आप बिंदास उठा सकते हो भाई। एम वन MacBook यार बहुत ही इंक्रेडिबल डील है अभी पचास हजार में तो मैं खुद सोच रहा हूँ एक लेने के लिए, क्योंकि बहुत सस्ता मिल रहा है। और भाई वो ऐसे लैपटॉप्स होते हैं उनको तीन चार साल पांच साल बोलना नहीं पड़ता भाई। अच्छा दूसरा जो है वो है एम टू MacBook Air। देखो लगभग लगभग पंद्रह सोलह हजार रुपए का डिफरेंस है। टू बी वेरी ऑनेस्ट भाई वो एम वन से भी स्लो रहेंगे चलाने के टाइम पे। यूजुअल देखो डेली काम कर रहे हो, ब्राउजिंग कर रहे हो, टेक्स्ट एडिट कर रहे हो, ये सब कर रहे हो, उसमें कुछ फर्क ही नहीं पड़ने वाला आपको, ठीक है। दोनों भी बहुत फास्ट फील होंगे, बल्कि आपको एम टू थोड़ा सा ज्यादा एम वन से फास्ट फील होगा। आप लोग आप लोग सोच रहे होंगे भाई एम टू तो ज्यादा बेटर है ना, नया नया प्रोसेसर है तो ज्यादा फास्ट फील होना चाहिए। डेफिनेटली powerful है, बट प्रॉब्लम क्या है, जो एम टू का बेस वेरिएंट वाला लैपटॉप है ना, उसके अंदर ना जो एस एस डी है टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाली, वो सिंगल नैंड वाली एस एस डी, बेसिकली उसकी स्पीड स्लो है। तो उससे होता यह है कि भाई वो एम वन से भी ज्यादा स्लो फील होती है, specially in the higher environment. तो I would say अगर आप लोग नए डिजाइन वाला MacBook देख रहे हो, आपका बहुत ज्यादा एक्सटेंसिव वर्कलोड वाला काम नहीं है, फोर के वीडियो वगैरह एडिट नहीं करते, टेन एटी पी वगैरह तो एकदम प्यार से संभालता है, फोटोशॉप वगैरह एकदम प्यार से संभालता है, ये दोनों मशीन भी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। Then I would say M two आप देख सकते हो, नया डिजाइन मिलेगा आपको, स्पीकर्स वगैरह में इतने फर्क नहीं है, बल्कि मैग सेफ मिल जाएगा, ये एक दो चीजें आपको एक्स्ट्रा मिल जाती है इस M two MacBook Air में। But I would still suggest कि भाई पैसा बचा के एम वन ले लो, ज्यादा बेटर है, या फिर डायरेक्टली जंप करो एम थ्री पे भाई। एम थ्री तो क्रेजी है, इससे भी एम वन से भी उनसे बहुत ज्यादा powerful है, पावर बहुत ज्यादा बढ़ गई है। पहली बात, नया डिजाइन भी मिल रहा है, मैगसेफ भी मिल रहा है, और एम थ्री है भाई लेटेस्ट चिपसेट है, तो आपको एप्पल जो जितने भी फीचर्स आएंगे लेटेस्ट वो ज्यादा साल तक के सपोर्ट भी मिलेगा। तो अगर आपका बजट थोड़ा सा ज्यादा है अस्सी नब्बे तक के, then I would suggest you कि भाई सीधा एम थ्री पे जंप करो एम वन से, नहीं तो सबसे बेस्ट तो एम वन है भाई, उससे अच्छा कुछ भी नहीं है इस प्राइस रेंज में। अगर आपको गेमिंग वगैरह करनी है तो भाई आप विंडोज लैपटॉप्स की तरफ जा सकते हो भाई। देखो सिंपल सा फंडा है भाई, MacBooks में उतनी अच्छी गेमिंग नहीं होती है क्योंकि गेम्स ही ऑप्टिमाइज नहीं अभी वो प्रोसेसर्स के लिए, तो आई डोंट थिंक सो कि MacBook के लिए उतनी अच्छी गेम्स आपको देखने को मिलेंगी। बाकी काम करना है तो भाई MacBook उस मामले में बहुत जबरदस्त। Again I am telling you, go with the MacBook Air M one, बहुत ही मस्त है। अगर आपको नया डिजाइन चाहिए, बहुत ज्यादा हैवी वर्कलोड नहीं है, देन एम टू भी देख सकते हो, बहुत अच्छी प्राइस में आ रहा है। मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ ना, इसका मतलब ये नहीं कि कमजोर है ये लैपटॉप, बहुत ही powerful है भाई। मैं अपने जितने भी मेरे लाइव स्ट्रीम्स आप लोग देख रहे होंगे ना Amazon के ऊपर, वो सारे लाइव स्ट्रीम इससे करता हूँ, इतना powerful है, कोई ऐसा ज्यादा दिक्कत नहीं होता। लेकिन जब मैं फोर के में वीडियो एडिट करता हूँ ना इसके अंदर, तब वहां पे मेरे को दिक्कत होता है इसका एस एस डी स्लो होने की वजह से। और जितने भी ये सारे MacBooks बता रहा हूँ ना, मैं इसमें सब बेस वेरिएंट का ही प्राइस बता रहा हूँ क्योंकि वही ज्यादा मेनली अवेलेबल होंगे टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाले, एंड टू फिफ्टी सिक्स जीबी ही ले लो, कोई ज्यादा मगजमारी नहीं है, क्योंकि टू फिफ्टी सिक्स जीबी में आप लोग बाहर से एस एस डी वगैरह टी सेवन या टी नाइन जो सैमसंग से आती है वो ले लोगे ना तो बेस्ट आपका काम हो जाएगा, ज्यादा मगजमारी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यही स्टोरेज का प्रॉब्लम जो था वो मैंने सॉल्व कर दिया। बाकी अगेन अगर आपको जरूरत नहीं है तो फोन में आके मत बाय करो भाई, क्रेडिट कार्ड का जुगाड़ कर लो, उससे भी अच्छे से आपको डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। बाकी यही सारे लैपटॉप्स थे, यही सारे MacBooks थे जो मैं आपको रिकमेंड करना चाहता था। अगेन मैं सारी चीजें आपको बता दिया हूँ। बाकी जो और भी क्रेजी क्रेजी डील्स आती है ना गाइस, वो डील्स अगर आपको चाहिए एक्स्ट्रा डील्स जो सेल के टाइम पे एक्स्ट्रा मेरे को दिखने को मिल रही है, कुछ नया डील मिल रहा है, तो मैं एकदम फटाफट उनको ना अपने व्हाट्सएप के चैनल पे पोस्ट करता हूँ। तो मेरे को मेरा नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ व्हाट्सएप चैनल का, उस पर आके मेरे को फटाफट ज्वाइन कर दो, फॉलो कर दो। वहां पर ना सारे जो भी नए नए डील्स आ रहे हैं, जो एकदम लेटेस्ट डील्स है, वो सारे कोई लिंक्स मैं फटाफट वहां पे देते रहूंगा। तो आप लोग को जब भी जरूरत पड़ेगी तो वहां से आप लोग देख सकते हो। तो मेरा व्हाट्सएप चैनल को जरूर फॉलो कर देना। बाकी मिलता हूँ ऐसे और भी वीडियोस के साथ में guys, see you very very soon, bye, take care, bye.